कि वर्ड मीडे टाइम्स में आपका एक बर फिर से स्वागत है मेरा मंदीप कौर ग्रशक ने दान किया 223 कुंटल घेहूं कोरोना के काल के इस समय गरीबी और अमीरी का फासला कम होता दिख रहा है लोकशारीरिक दूरी बना रहे हैं लेकिन जरूरत मन्द लोगों के लिए हर संभब मदद को आगे आ रहे हैं ऐसे ही एक रशक यूपी के शाजनपूर में सामने आया है जिसने अपने 12 एकड़ खेत की उपजी गयों की फसल को पीम केर में दान कर दिया है दरसल गुजरात के बड़ोदा के रहने वाले क्रशक धरमेंद्र सिंग लाठर ने तिलहर तैसिल के निगोही विकासखंड के ग्राम गुलडिया चक जाओ में लगभग 12 एकड़ जमीन खरीदी थी उस जमीन से 223 कुंतल गेहु की पैदावार हुई जिसको उन्होंने करोन महमारी से जूजते लोगों की मदद के लिए पीम केर में राहत फंड के दान में दे दी खेत की देखबल करने वाले सुरेंदर सिंग ने बताया कि क्रशक धमेंद्र ने अपनी प्रथम फसल उपजाओ होने पर 223 कुंतल गेहु कोरोना रिलीफ के लिए पीम केर में दान कर दिया है चेत्रिय लेख पर अबनी सिंग वाग गूरु प्रकास की देखबल में रोचा मंडी समीती परिसर में गेहु को पोरियों में भरा जा रहा है आए सुनाते हैं सुरेंद्र सिंग देखबल करने वाले व्यक्ति का क्या कहना और अबनी सिंग लेखपाल का क्या कहना ह इस तरीके से उसने दान किया है ये धर्मेंदर सिंग राठार जी है जो बड़ोद्रा गुज्रात के रहने वाले इन्होंने हमारे छेत्र में भी छे महीने पहले लगबग सबावारा एकट जमिंग फरीडी थी जिसमें इन्होंने ये पहले गहों की फसल है उपजो ही इनके कि इन्होंने पीम केर में इसे दान दिया है कितने कुंटल फसले लगए अभी धर्म काटे से लगबग 223 कुंटल 65 किलों हुआ था लेकिन अभी एक्चुली इसका दुबारा बजन किया जा रहा है तब किलियर हो जाए कितना हुआ है मेरा नाव इसे धर्मेंदर सिंग लातर है हमारे जो मालिक है इसके लेंड ओनर तो धर्मेंदर सिंग लातर है बड़ोदा भुजरात से उन्होंने आपे निगोई ब्लोग की अंदर जाओ है गुलडिया चक्षाओ करोना जो महामारी आज हमारे देश में पहले हुई है उस अधिया फैसला किया कित्रा कुंटल है यह 223 कुंटल लाइब देश दुन्या की खबरों के लिए वर्ल्ड मीडिया टाइम्स न्यूज चानल को सब्क्राइब करें